सभी सामान्य शिक्षक साथियों को नमस्कार। सामान्य साथियों, वर्तमान में निपुण भारत मिशन के अंतर्गत चार दिवसीय शिक्षक प्रशिक्षण बहुत सारे विकास क्षेत्र में समाप्त हो चुका है, जबकि बहुत सारे विकास क्षेत्र हमारे ऐसे हैं जहां पर यह चार दिवसीय शिक्षक प्रशिक्षण गतिमान है। तो साथियों, जहां पर यह प्रशिक्षण समाप्त हो चुका है उन शिक्षक साथियों के समक्ष भी कई प्रकार की जिज्ञासाएं हैं, कई प्रकार के प्रश्न उनके हैं और इसी प्रकार से जहां पर यह प्रशिक्षण गतिमान है वहां भी हमारे संदर्भदाताओं के समक्ष सदन से कई प्रकार के प्रश्न, कई प्रकार की समस्याएं आ रही हैं। मैंने इस वीडियो में प्रयास किया है उन सभी प्रकार के प्रश्नों को समाहित करने का, सभी प्रकार की समस्याओं को समाहित करने का। जैसे कि जो शिक्षक साथी वर्तमान में प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे तो ये शिक्षण संदर्शिकाएं, teachers guide और जो बच्चों के लिए कार्यपुस्तिका है वो कब तक हार्ड कॉपी में प्राप्त हो जाएगी। इसी प्रकार से इसमें जो सावधिक आकलन है, सावधिक आकलन जब हिंदी में नब्बे और अट्ठारहवें सप्ताह में किया जाएगा तो उस समय सप्ताह सात दिन का है, उसमें वर्किंग डे छः दिन है, जबकि यहाँ पर हिंदी में तेरह दिन दिए हुए हैं, तो एक सप्ताह में तेरह दिन हम किस प्रकार से कार्य कर पाएंगे। इसी प्रकार से सावधिक आकलन जब गणित का करेंगे तो उस समय उस ग्यारहवें सप्ताह में और उस बाईस सप्ताह में दस दिन दिए हुए हैं, जबकि सप्ताह में छः वर्किंग डे हैं, तो हम दस दिन किस प्रकार से कार्य कर पाएंगे। इसी प्रकार से बहुत सारे विकास क्षेत्र ऐसे हैं हमारे जहां पर अभी प्रशिक्षण अभी अभी प्रारंभ हुआ है और इस समय परियोजना से आठवां सप्ताह की सामग्री प्रेषित की गई है। तो ऐसी स्थिति में उनके समक्ष प्रश्न है कि वे अपने विद्यालय में जाकर के प्रथम सप्ताह प्रारंभ करें, दूसरा सप्ताह प्रारंभ करें या आठवां सप्ताह प्रारंभ करें। तो एक ये भी समस्या का विषय आ रहा है कि शिक्षक साथी हमारे कंफ्यूज हैं कि वे प्रशिक्षण प्राप्त करने के पश्चात अपने विद्यालय में जब जाएं तो परियोजना से तो सामग्री आठवें सप्ताह की आई है, लेकिन वे कौन सा सप्ताह प्रारंभ करें। इसी प्रकार से एक प्रश्न ये भी है कि हमारे विद्यालय के एक शिक्षक, उन्होंने प्रशिक्षण प्राप्त किया तो वे अपनी कक्षा एक को पढ़ा रहे हैं, जबकि जो अन्य शिक्षक हैं उनका भी प्रशिक्षण नहीं हो पाया है। तो जो जिनका प्रशिक्षण प्राप्त हो चुका है तो वे शिक्षक उसी सप्ताह को स्टार्ट कर चुके हैं। तो क्या ऐसी स्थिति में किसी भी एक विद्यालय के अंतर्गत जो कक्षाएं हैं, क्या उनका जो 22 सप्ताह की योजना उनकी प्रारंभ होगी तो क्या वो भी अलग-अलग हो सकती है? या इसी प्रकार के प्रश्न यहाँ पर हैं कि एक शिक्षिका हैं अथवा शिक्षक हैं, वे किसी भी सप्ताह में यदि तीन वर्किंग डे या ज़्यादा वर्किंग डे छुट्टी पर रह जाते हैं तो ऐसी स्थिति में उस सप्ताह को काउंट किया जाए या उसको स्किप कर दिया जाए, ऐसी स्थिति में क्या उत्तर रहेंगे। तो इन सभी संभावित प्रश्नों के उत्तर मैं इस वीडियो के माध्यम से देने का प्रयास करूंगा। यदि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आती है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, ताकि इसी प्रकार की वीडियो हम आपके लिए लगातार बनाते रहें। चलिए प्रारंभ करते हैं सर, प्रश्न पर बात कर लेते हैं। देखिए, पहला प्रश्न है, शिक्षकों हेतु शिक्षण संदर्शिका तथा बच्चों हेतु कार्यपुस्तिका हार्ड कॉपी में कब तक मिल जाएगी? तो साथियों, ये जो हमारा सप्त अक्टूबर का प्रथम सप्ताह है, उस अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में विकास क्षेत्रों में इसकी सप्लाई होना प्रारंभ हो जाएगी और लगभग अक्टूबर के मिड तक ये सभी विकास क्षेत्रों में जो teachers guide हैं और जो कार्य पुस्तिका हैं ये पहुंच जाएंगी। इसी के साथ दूसरा सवाल है साथियों, विभाग के अनुसार आठवां सप्ताह गतिमान है, अर्थात विभाग के अनुसार जो आठवें सप्ताह की क्रमिक सामग्री है पीडीएफ के रूप में प्रेषित की गई है, जबकि कई ऐसे विकास क्षेत्र हैं जहां पर अभी प्रशिक्षण प्रारंभ नहीं हुआ है या बिल्कुल अभी अभी प्रशिक्षण प्रारंभ हुआ है। अतः शिक्षक अपने विद्यालय में प्रशिक्षण के उपरांत कौन से सप्ताह से प्रारंभ करना। तो साथियों, इसमें स्पष्ट आपको कर देना है कि विभाग द्वारा क्रमिक रूप से सामग्री प्रेषित की जा रही है। वर्तमान में आठवें सप्ताह की सामग्री प्रेषित की गई है, किंतु आपके द्वारा प्रशिक्षण अभी अभी लिया गया है। आपके अपने विद्यालय में अभी तक किसी भी शिक्षक साथी के द्वारा प्रशिक्षण प्राप्त नहीं किया गया था। ऐसी स्थिति में आज आपने प्रशिक्षण प्राप्त किया है, आज आपका प्रशिक्षण पूर्ण हुआ है, तो अपने आप विद्यालय जब जाएंगे तो अपने विद्यालय में आप अपनी कक्षा में इस 22 सप्ताह की शिक्षण योजना का प्रथम सप्ताह से ही प्रारंभ करेंगे। ठीक है साथियों, क्योंकि महत्वपूर्ण यह है, विभाग ने जरूर आठवें सप्ताह की क्रमिक सामग्री प्रेषित की है, लेकिन महत्वपूर्ण है बच्चों को वो चीज़ आ जाए। महत्वपूर्ण वह है कि बच्चों को हम क्रमिक प्रारंभ से करा पाएं। आपने का प्रशिक्षण नहीं हो पाया था, ऐसी स्थिति में जिस शिक्षक साथी का प्रशिक्षण पूर्ण हो जाता है, वे जिस संबंधित कक्षा को पढ़ा रहे हैं, अपने विद्यालय में जैसे पहुंचते हैं प्रशिक्षण लेने के उपरांत, वे वहीं से वे वहीं प्रथम सप्ताह से अपना बच्चों को इस 22 सप्ताह की शिक्षण योजना के अनुसार कार्य कराना प्रारंभ करेंगे। तो हो सकता साथियों कि प्रत्येक विद्यालय में प्रत्येक कक्षा में यह 22 सप्ताह की शिक्षण योजना अलग-अलग संचालित हो। मान लिया पहले कक्षा एक के शिक्षक हैं, वे प्रशिक्षण को पूर्ण करके आ चुके हैं, उसके पश्चात दूसरे शिक्षक जाएंगे, तीसरे शिक्षक जाएंगे, तो हो सकता है उन शिक्षकों की जो अपनी अपनी कक्षा है उसमें भी यह 22 सप्ताह की शिक्षण योजना उस विद्यालय में अलग-अलग सप्ताह से गतिमान हुई हो। ठीक है साथियों, तो जैसे ही आपने प्रशिक्षण प्राप्त कर लिया है, प्रशिक्षण प्राप्त करने के पश्चात पीडीएफ के रूप में सामग्री आपको प्रेषित की जा रही है प्रति सप्ताह, तो आप वहां से उसकी सहायता से आप अपने विद्यालय में इसको संचालित कर लीजिएगा। ठीक है साथियों, तो एक बात कहूंगा कि प्रत्येक विकास क्षेत्र में हो सकता है, प्रत्येक विद्यालयों में और हो सकता है प्रत्येक कक्षाओं में इस 22 सप्ताह की शिक्षण योजना को प्रारंभ करने का जो समय है वो उनके अपने अलग-अलग उनकी अपनी परिस्थिति के अनुसार हो कि उन शिक्षक साथियों का प्रशिक्षण कब पूर्ण हुआ है, ठीक, इसके बाद साथियों नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। तीसरा भी हमारा प्रश्न है, एक ही विद्यालय में किसी एक कक्षा को पढ़ाने वाले शिक्षक का प्रशिक्षण पूरा हो चुका है और उनके अनुसार अपना सप्ताह गतिमान है, जबकि शेष शिक्षकों का प्रशिक्षण नहीं हुआ। तो इसके बारे में भी साथियों, इस प्रश्न के बारे में भी मैं आपको अवगत करा चुका हूं कि जिनका प्रशिक्षण पूर्ण हो चुका है वे उसी समय से प्रथम सप्ताह से उन्होंने प्रारंभ कर दिया और कंटिन्यू उन्होंने आगे कर रखा है। उसके बाद जब दूसरे शिक्षक प्रशिक्षण के लिए गए हैं, उन्होंने प्रशिक्षण को प्राप्त किया और प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद वे हार्ड कॉपी में teachers guide या कार्यपुस्तिका आने का वेट नहीं करेंगे। जिस दिन उनका प्रशिक्षण प्राप्त होगा, नेक्स्ट डे जब वे विद्यालय में आएंगे तो अपनी कक्षा, संबंधित कक्षा को जब पढ़ा रहे हैं तो उसको 22 सप्ताह की जो शिक्षण योजना है उसके प्रथम सप्ताह से वे प्रारंभ कर देंगे। ठीक है साथियों, इसके बाद एक हमारा प्रश्न आ जाता, फोर्थ देख लेते हैं, क्या पूरे ब्लॉक में 22 सप्ताह की शिक्षण योजना का प्रारंभ होने का समय एक ही रहेगा? तो इसके बारे में मैं साथियों अभी अवगत करा चुका हूं कि ब्लॉक की ही बात नहीं, हो सकता है कि पूरे विकास क्षेत्र में, पूरे विद्यालय में, पूरे कक्षाओं में इस 22 सप्ताह की शिक्षण योजना को संचालित करने का समय अलग-अलग हो, उसकी परिस्थितियों के अनुसार हो सकता है। ठीक है साथियों, आगे हम बात करते हैं, प्रश्न नंबर 5 पर बात कर लेते हैं। यदि किसी सप्ताह, देखिएगा ये प्रश्न सदन से आया था कि एक सप्ताह गतिमान है, 6 दिन वर्किंग डे है और उसमें 3 या 2 दिन किसी कारणवश शिक्षक साथी के द्वारा अवकाश हो जाता या उस सप्ताह में अवकाश पड़ जाता है, तो ऐसी स्थिति में बताइएगा क्या उस सप्ताह को काउंट किया जाए अथवा ना किया जाए। तो इसमें साथियों देखिए, हमें समय नहीं बिताना, हमें ये काउंट नहीं करना कि ये सप्ताह, ये सप्ताह, ये सप्ताह, हमें उस बच्चे को निश्चित रूप से सिखाना है। अब जब एक सप्ताह में शुरू में हमें हिंदी पर जब हम बात करेंगे तो 1 से लेकर के 4 दिन हम उस बच्चों को शिक्षण योजना के माध्यम से पढ़ाएंगे, फिर उसकी पुनरावृत्ति, आकलन और अन्य कार्य होंगे। लेकिन जब 3 दिन उसमें छुट्टी हो गई है तो ऐसी स्थिति में सीधा हम आकर के फिर पुनरावृत्ति और आकलन कर पाएँ, जो कि उचित नहीं होगा। तो यदि किसी सप्ताह में साथियों 3 या 3 से अधिक अवकाश हो जाते हैं तो ऐसी स्थिति में उस सप्ताह को आप स्किप कर सकते हैं और आगे का जो हमारा वर्किंग डे होगा, अगले सप्ताह का जो सोमवार होगा, तो वहां से आप अपना सप्ताह प्रारंभ कर सकते हैं। इसके बाद साथियों यदि एक प्रश्न ये भी सदन से आया था, यदि बच्चे किसी कारणवश बीमारी के कारण अथवा नानी के यहाँ जाने के कारण, अन्य रिश्तेदारों के जाने के कारण लगातार नहीं आ रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में उस सप्ताह की दक्षता तो बच्चे सीख नहीं पाएंगे, तो क्या फिर आगे बढ़ा जाए अथवा नहीं बढ़ा जाए? तो एक ये भी ऐसा प्रश्न बना हुआ है कि बच्चे अगर एक दिन उपस्थित नहीं हुए, 2 दिन उपस्थित नहीं हुए, तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाए? बहुत सारे बच्चे नहीं आ पाते हैं। ठीक, देखिए, ऐसे बच्चों के कारण जो बच्चे एक सप्ताह में दो, तीन या चार दिन ही आ पा रहे हैं, ऐसे बच्चों के कारण हम अपनी योजना को रोक नहीं सकते हैं। अन्य बच्चों को हम वहीं पर रोक नहीं सकते हैं। हम ऐसे जितने भी बच्चे हैं, एक बार अभिभावकों से संपर्क करें, साथ ही ऐसे बच्चों के लिए आप रेमेडियल चलाएँ, चलाने का प्रयास करिएगा। ठीक है साथियों, तो ऐसा नहीं है कि हमारे पास जो बच्चे अगर अनुपस्थित हो रहे हैं और लगातार अनुपस्थित हैं, दो बच्चे, चार बच्चे, दस बच्चे, तो जब तक उनको दक्षता नहीं आ जाएगी तब तक हम कंटिन्यू अगली शिक्षण योजना नहीं चलेंगे सभी के लिए, ऐसा नहीं है। ऐसे जितने भी बच्चे हैं दो, चार, पाँच, दस, तो उनके लिए आप अलग से क्लास में रेमेडियल चलाइएगा और उसके पश्चात आगे को कंटिन्यू करेंगे। ठीक है साथियों, इसके बाद नेक्स्ट हम प्रश्न पर चलते हैं। देखिएगा, एक प्रश्न आया हमारा, जब तक कार्यपुस्तिका नहीं आ पाती, संदर्शिका नहीं आ पाती है, क्या करें? तो एक प्रश्न है, सदन से ही प्रश्न आया था, जब तक हार्ड कॉपी में हमें कार्यपुस्तिका नहीं आ पाती है, teachers guide नहीं आ पाती है, तब तक क्या करें? तो साथियों, मैं अवगत कराना चाहूँगा, जैसे कि आप स्वतः ही अवगत हैं कि विभाग द्वारा साप्ताहिक रूप से जब तक हार्ड कॉपी इन इन teachers guide की, इन संदर्शिकाओं की और इन कार्यपुस्तिकाओं की नहीं मिल पा रही है, तब तक साप्ताहिक रूप से पीडीएफ प्रेषित किए जा रहे हैं। आपसे निवेदन है कि थोड़ा सा पेन जरूर लीजिएगा अपने प्यारे बच्चों के लिए, विद्यालय के बच्चों के लिए, कि उन पीडीएफ को देख करके प्रशिक्षण आपने प्राप्त कर लिया है, थोड़ा सा उन पीडीएफ को देख लीजिएगा और पीडीएफ की सहायता से आप अपने विद्यालय में इन शिक्षण संदर्शिकाओं का यूज कराने का प्रयास करिएगा। इसी के द्वारा आप पीडीएफ के द्वारा कार्य इतने करेंगे जब तक हार्ड कॉपी नहीं आ पा रही है। इसके बाद एक प्रश्न है साथियों, प्रशिक्षण देने के तुरंत बाद अगले दिन कौन से सप्ताह से 22 सप्ताह की शिक्षण योजना अपने विद्यालय में प्रारंभ करेंगे? तो एक ये भी प्रश्न है कि हमारा चार दिन का प्रशिक्षण पूर्ण हो जाता, अब नेक्स्ट डे जाते हैं हम तो हम कहाँ से प्रारंभ करेंगे? तो साथियों, मैं समझता हूँ आपको क्लियर हो चुका है। प्रशिक्षण आपने जैसे ही प्राप्त किया, पीडीएफ आपके प्रेषित किए जा रहे हैं, आप नेक्स्ट डे जैसी जाएंगे तो प्रथम सप्ताह से आप प्रारंभ कर देंगे। ठीक है साथियों, इसके पश्चात पीडीएफ नहीं देखी जाती एक सदन में साथियों, निश्चित रूप से हमारे शिक्षक साथियों की ऐसी भी समस्या है। बहुत सारे साथियों के सदन में सवाल आते हैं कि सर पीडीएफ पर इतना सारा काम आ जाता है व्हाट्सएप पर, अब आंखें भी खराब होने लगी हैं, तो पीडीएफ नहीं देखी जाती, इतना सारा काम है वो कैसे पढ़ा जाए। ये जो पीडीएफ आपने साप्ताहिक रूप से प्रेषित की दी है, इसमें कई सारे पेज है, ये भी एक समस्या का विषय है। तो मेरा उन साथियों से निवेदन है कि निश्चित रूप से ये समस्या है और मैं उन साथियों से निवेदन करना चाहूँगा, ये जो भी पीडीएफ आ रही है, आप अगर समस्या अधिक है तो आप केवल और केवल उस दिन की जो हमें नेक्स्ट डे पढ़ाना है, केवल उस दिन के टॉपिक को देख लीजिएगा, इतना जरूर कर लीजिएगा। जैसे कि हिंदी के तीन कालांश हैं तो केवल उसमें खोल करके ये देख लीजिएगा पीडीएफ को कि पहले कालांश में अपनी कक्षा में आपको आज मौखिक भाषा में यदि कार्य करना है तो कौन से चित्र पर चर्चा करनी है, कौन सी पोयम कविता पर, कविता पोस्टर पर काम करना है, कौन सी कहानी पर काम करना, खाली इतना देख लीजिएगा। और आपको पैटर्न प्रशिक्षण में सिखा दिया गया है तो पैटर्न आप अपने आप बना सकते हैं। तो एक दिन पहले बस उस पीडीएफ से इतना जरूर देख लीजिएगा कि मौखिक भाषा में इस पर काम करना। दूसरा, जैसी डिकोडिंग का काम होगा तो डिकोडिंग में वर्णों पर बात हुई है, अक्षर पर बात हो रही है, मात्राओं पर बात हो रही है, तो आप एक वर्ण को सिखाने का पैटर्न इसमें से जरूर देख लीजिएगा। और उसके बाद ये देखिएगा नेक्स्ट डे हमें किस वर्ण पर बात करनी है और उसमें कौन-कौन सी गतिविधियां खाली, इतना आप उसमें चेक कर लीजिएगा यदि आपको आंखों से देखने में अधिक समस्या आ रही है। ठीक, तीसरा पठन में काम करना, तो पठन में क्या काम करना और किस प्रकार से काम करना, ये हल्का सा आप उसमें चेक कर सकते हैं टॉपिक को। इसी प्रकार से मैथमेटिक्स में क्या चीज़ें, तो टॉपिक देख लीजिएगा कि हमको किस टॉपिक पर काम करना है। बाकी तो आप विद्वता में धनी है, आप अपने स्तर से आप काम कर सकते हैं जब तक हार्ड कॉपी नहीं आ पा रही है। ठीक है साथियों, कुछ साथियों का एक सवाल और आता सदन से आया है, हमारे बहुत सारे शिक्षक साथी ऐसे हैं जिनके पास एंड्रॉयड मोबाइल ही नहीं है। हाँ सही बात है, हमारे बहुत सारे शिक्षक साथी ऐसे हैं, हमारे शिक्षा मित्र साथी ऐसे हैं जिनके पास एंड्रॉयड मोबाइल नहीं है। ऐसी स्थिति में क्या करें, तो ये भी एक प्रश्न है। निश्चित रूप से मेरा निवेदन है ऐसे उन हमारे साथियों से कि परेशान नहीं होना, और ऐसा नहीं है कि केवल इस कार्य के लिए आप अपना एंड्रॉयड मोबाइल नया लें, ठीक नहीं है भाई, हमारी स्थिति ऐसी, हम नहीं ले सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में बस क्या करना है कि हमारे जो अपने जो शिक्षक हैं दूसरे शिक्षक साथी विद्यालय में, उनसे मेरा निवेदन है कि एक दिन पहले, एक दिन पहले आप थोड़ा सा हमारे जो दूसरे शिक्षक साथी जिनके पास मोबाइल नहीं है, कृपया उन्हें अवगत करा दीजिएगा कि एक बार दिखा दीजिएगा उनको अपने मोबाइल में कि भाई कल आपकी क्लास का ये संबंधित टॉपिक है, आप एक बार देख लीजिएगा। तो मुश्किल से पाँच से दस मिनट आपको देखने के लगेगी कि नेक्स्ट डे हम लोगों को किस किस बिंदु पर काम करना है। तो ऐसे शिक्षक साथियों से मेरा निवेदन है कि कृपया एक बार वो ऐसा कर लीजिएगा, तो निश्चित रूप से बिना एंड्रॉयड मोबाइल के ही आपका काम चल सकता है। ऐसे बहुत ही कम हमारे साथी हैं, जबकि फिर भी प्रश्न है आया था, उस संभावित उत्तर मैं आपके साथ साझा कर रहा हूं। जी सर, इसके बाद देखिए नेक्स्ट हम बात करते हैं सभी शिक्षक संदर्शिका, teachers guide और कार्यपुस्तिका की पीडीएफ कहाँ मिलेगी। तो साथियों ये कहाँ मिलनी है पीडीएफ देखिएगा, आपका निपुण भारत से संबंधित व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, आपकी न्याय पंचायत का जो व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, वहाँ पर ये पीडीएफ आ रही है। इसके साथ ही मैंने ये जो वीडियो बनाई है इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, उसमें मैंने एक शॉर्ट लिंक यहाँ पर दे दिया गया है। एक लिंक के माध्यम से आप सारी की सारी संदर्शिकाओं को डाउनलोड कर सकते हैं और दूसरे लिंक के माध्यम से सारी की सारी वर्क बुक को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि नहीं तो प्रति सप्ताह आपको ये कार्यपुस्तिकाएं और शिक्षक संदर्शिकाएं पीडीएफ के रूप में, लिंक के रूप में व्हाट्सएप पर प्रेषित की जा रही हैं। मेरा सभी शिक्षक साथियों से निवेदन है, संकुल साथियों से निवेदन है, अपनी न्याय पंचायत में इनको जरूर प्रेषित करें। प्रधानाध्यापक महोदय से निवेदन है कि अपना विद्यालय का जो व्हाट्सएप ग्रुप आपने बना रखा है उसमें प्रति सप्ताह इन संदर्शिकाओं को, इन कार्यपुस्तिकाओं के पीडीएफ को जरूर आप प्रेषित करें। ठीक है साथियों, इलेवेंथ क्वेश्चन पर बात कर लेते हैं। देखिए, ठीक है, शिक्षक पीडीएफ से देख लेंगे, किंतु बच्चों को कार्य पुस्तिका नहीं मिलेंगी तो बच्चे कार्य पुस्तिका पर कार्य कहां से और कैसे करेंगे। देखिएगा, ये प्रश्न भी हमारे सदन से आया था कि सर ठीक है, हम शिक्षक हैं, हमारे पास मोबाइल है, हम तो पीडीएफ से देख लेंगे पूरे सप्ताह का और बच्चों को कराने लगेंगे, लेकिन आप देखेंगे उस पीडीएफ में एक वर्कबुक के भी नीचे पेज लगे हुए हैं जिस पर कार्य पुस्तिका के उन पेज पर बच्चों को काम करना है। तो ऐसी स्थिति में बताइएगा, जब हार्ड कॉपी में नहीं होगी तो बच्चे कैसे कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैं अपने शिक्षक साथियों से निवेदन करूंगा, साथियों अब इस समय तो हार्ड कॉपी है नहीं, ऐसी स्थिति में क्या किया जाए। एक तो ये है कि जीरो, भाई सौ तो हो नहीं सकता, सौ परसेंट तो तभी होगा जब ये वर्कबुक हमारे पास होगी। तो क्या ऐसी स्थिति में जीरो पर रहें, या फिर साथियों एक यह है कि हम थोड़ा सा प्रयास करें। क्या प्रयास? कार्य पुस्तिका जो पीडीएफ रूप में आई है उसमें से जो संभावित ऐसी ऐसी उसमें स्ट्रेटजी हैं, ऐसी ऐसी उसमें एक्टिविटी हैं जिनको हम बोर्ड के माध्यम से करा सकते हैं, बोर्ड के माध्यम से करा सकते हैं। और विद्यालय की कक्षा में यदि बच्चे हमारे कम हैं तो क्या हम उनकी कॉपी पर लिख करके दे करके करा सकते हैं? तो निश्चित रूप से ऐसा हमें प्रयास करना। तो जब तक हमारी हार्ड कॉपी में कार्य पुस्तिका नहीं मिल पाती, अगर हमने इस प्रकार से कार्य किया तो हम जीरो पर नहीं होंगे, हम पचास से ऊपर होंगे, हम पचास परसेंट से ऊपर होंगे। और यदि हमने वेट किया तो निश्चित हम लोग जीरो पर रहेंगे। तो मेरे साथियों, हम या इस प्रकार से प्रयास करेंगे तो ज़रूर जीरो पर नहीं पचास परसेंट से ऊपर जाएंगे, और जिस समय वर्कबुक आ जाएंगी तो निश्चित रूप से और भी अधिक प्रयास होगा। एक प्रश्न और आया था साथियों, जो कार्यपुस्तिका है जब हमें हार्ड कॉपी में मिल जाएगी तो वो बच्चों को ट्रैकर भरना है, और जब बच्चे ट्रैकर भरेंगे तो हमारे साथी कह रहे हैं कि सर ट्रैकर तो बच्चे फाड़ देंगे या ट्रैकर को गलत भर देंगे। तो ऐसी स्थिति में जब कोई भी अधिकारीगण विद्यालय में आएंगे और देखेंगे कि भाई बच्चों की कार्यपुस्तिका में कितना काम हुआ उस ट्रैकर के माध्यम से, ट्रैकर तो फटा हुआ है, तो ऐसी स्थिति में क्या करेंगे सर? ये सब अंडरस्टूड प्रश्न है अपने आप ही।
क्या करना है, आपको पता है कि दूसरे बच्चे का या ब्लैंक आपके पास है पीडीएफ के रूप में, तो ट्रैकर है, उसको आप चस्पा कर दीजिएगा, एक बार करा दीजिएगा। हो सकता दोबारा भी कर दे तो तिबारा कर दीजिएगा। और एक बार अगर हम बच्चों से ऐसे उनको समझाते हैं तो निश्चित रूप से हो सकता तीसरी बार ऐसा ना हो, फिर भी हो सकता है एक दो बच्चे ज़रूर ऐसा करेंगे, ठीक। तो ये हमारा अपने विवेक का प्रश्न है, इसका समाधान आप स्वयं भी कर सकते हैं। इसके बाद देखिए साथियों, तेरहवें प्रश्न पर बात करते हैं, बड़ा महत्वपूर्ण है। जो बच्चे लगातार सिखाने के बाद, जो बच्चे लगातार सिखाने के बाद भी नहीं सीख पाएंगे तो क्या करेंगे? बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं हमारे, बार-बार सिखाने के बाद भी बच्चे नहीं सीख पा रहे हैं, बल्कि हमारे शिक्षक साथी कह रहे हैं, कहते हैं कभी-कभी कि सर कक्षा में तीस में से मतलब बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे कि वो नहीं सीख पाएंगे। सामान्य साथियों, यहाँ पर एक चीज़ ज़रूर कहूँगा अपने साथियों से, निश्चित है आप ये मान लीजिएगा अगर आपकी कक्षा में तीस बच्चे हैं, तीस में से दो बच्चों ने नहीं सीखा, तीन बच्चों ने नहीं सीखा, चार बच्चे नहीं सीख पा रहे, कोई बात नहीं, सीखेंगे, थोड़ा देर से सीखेंगे। आप सही हैं, मैं मानता हूं आप सही हैं, तीस में से दो बच्चे चार बच्चे नहीं सीख पा रहे। लेकिन अगर कोई शिक्षक महोदय हमारे ये कह रहे हैं कि तीस बच्चे हैं साहब मेरी क्लास में, उसमें से बीस बच्चे नहीं सीख पा रहे, पंद्रह से अधिक बच्चे नहीं सीख पा रहे, तो मैं सही कहूंगा साथियों, फिर बच्चों की कमी नहीं है। तो आपको हमें अपनी शिक्षण विधा का, अपनी उस शिक्षण योजना का पुनः आकलन करना है। कहीं ना कहीं हमारे पढ़ाने में कमी है, कहीं ना कहीं हमारी पढ़ाने की विधा में कमी है, कहीं ना कहीं उस शिक्षण तकनीक में कुछ कमी रह गई है। हमें अपनी उस शिक्षण विधा का पुनः अवलोकन करना है, समीक्षा करनी है, अपनी उस टीचिंग के तरीके को बदलना है। तो जो भी हमारे ऐसे शिक्षक साथी हैं, शिक्षक महोदय हैं, उनका ये प्रश्न आता है कि साहब हमारी कक्षा है उसमें तो कोई बच्चा सीख नहीं पाता, हम तो बार-बार सिखाते हैं। तो सर मेरा निवेदन है, अपने आप शिक्षण कार्य के तरीके में बदलाव करिएगा, एक बार विचार करिएगा, निश्चित रूप से आप पाएंगे हमारा जो पढ़ाने का तरीका है वो कहीं ना कहीं उसमें कमी चल रही है। अगर हम उसकी स्ट्रैटेजी को बदलाव करेंगे तो वे बच्चे ज़रूर सीख पाएंगे। हो सकता है कि तीस में से दो बच्चे ना सीख पाएँ, एक बच्चा ना सीख पाएँ, ऐसे होते हैं बच्चे नहीं सीख पाते, बार-बार कराने के बाद भी, प्रयास करने के बाद भी नहीं सीख पाते, लेकिन ऐसे बच्चों की संख्या इतनी अधिक नहीं होती है। अगर अधिक है तो निश्चित रूप से अपनी शिक्षण विधा को एक बार जरूर आप चेक करें। साथियों एक प्रश्न है, अधिगम रिक्तता क्या है? जब प्रशिक्षण चल रहा था तो उस समय ये प्रश्न आया, अधिगम रिक्तता क्या है? हमने भी बहुत रखने का प्रयास किया और पूरे सदन ने बहुत अच्छी अच्छी बातें इस पर रखी थी। लेकिन साथियों मैं संक्षिप्त में बता रहा हूं, अधिगम रिक्तता क्या है।
कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, कहीं चेक करने की ज़रूरत नहीं। आप अपनी क्लास में जब हों तो निपुण लक्ष्य ऐप को निकालिएगा, उस निपुण लक्ष्य ऐप पर अपनी कक्षा दो या तीन के बच्चे को बुलाइएगा, हिंदी पर उसका असेसमेंट करिएगा, आकलन कर लीजिएगा या गणित पर आकलन कर लीजिएगा। और निश्चित रूप से जैसी आप हिंदी अर्थात भाषा पर आकलन करेंगे, आपको तुरंत पता चल जाएगा कि हाँ अधिगम रिक्तता कितनी हुई है। निश्चित रूप से वो बच्चा निपुण बनने लायक अभी नहीं है। बहुत कम ऐसे बच्चे हैं जो भाषा में हमारे निपुण लक्ष्य से दूर है अभी। जी साथियों, तो यहाँ के बाद हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। जल्दी हमारी वीडियो समाप्ति की ओर है। क्या अलग-अलग कक्षा के एक जैसे स्तर के बच्चों को एक ही कक्षा में बैठा कर पढ़ा सकते हैं? अब सदन से ये प्रश्न बहुत आता है कि सर अभी जीएलपी चला था कुछ समय पहले, ग्रेडेड लर्निंग, उसमें बड़ा अच्छा था। इसी प्रकार से हमारे जो अनुभवी साथी हैं, बुजुर्ग भी साथी हैं, उनका कहना है कि सर कक्षा एक से पाँच में हम तो जिन बच्चों को देखिए वर्णों की पहचान नहीं है, वो कोई सी भी कक्षा में उनकी कक्षा हम अलग बना देते हैं। अगर उन्हें अलग कक्षा में बैठा करके पढ़ा दिया जाए तो सर वो बड़ा आसान रहता है। हाँ, निश्चित आसान रहता है, हमारा काम बड़ा आसान हो जाता है। लेकिन मैं आपसे निवेदन करूंगा, एक बार स्वयं को देखिए। अभी आपका बच्चा फिफ्थ क्लास में है, कॉन्वेंट में पढ़ता है, मेरा बच्चा कॉन्वेंट में पढ़ता है, ठीक। तो यदि उस फिफ्थ क्लास में आपका बच्चा है, आपका बच्चा मैथमेटिक्स में या इसमें कमज़ोर है, और उस बच्चों को यह कह दिया जाए बेटा ऐसा है आपको अभी गिनती का पूरा ज्ञान नहीं है, आप कहीं ना कहीं हो, आपको एक काम करिएगा कक्षा तीन में या दो में बैठा करके सिखाएंगे, तो परमानेंट एक महीने के लिए आपके बच्चे को फिफ्थ क्लास से हटा करके दो में बैठा दिया जाए तो आपका बच्चा कैसा मायूस करे, महसूस करेगा। और उसके बाद आप कैसा महसूस करेंगे कि बच्चे को प्रतिदिन एडमिशन कक्षा पाँच में है, लेकिन उसके बाद कक्षा दो के बच्चों के साथ बैठा कर पढ़ाया जा रहा है। तो निश्चित रूप से उस मन में बच्चे के कहीं ना कहीं गिलानी महसूस होगी। निश्चित रूप से उस वो अपने आप को कमज़ोर अन्य बच्चों के सापेक्ष महसूस करेगा। ठीक है साथियों, इसीलिए मेरा निवेदन है कि आप अगर ऐसे बच्चे आपकी क्लास में हैं तो उनको उसी की कक्षा में ग्रुपिंग कर दीजिएगा। उसी कक्षा में, कक्षा पाँच के ऐसे बच्चे हैं जो अलग-अलग स्तर के हैं, तो आप उसी कक्षा में अलग-अलग स्तर दो या तीन समूह आप बना लीजिएगा, तब उनको जिनको आवश्यकता है उसी के अकॉर्डिंग आप रेमेडियल कराने का प्रयास करिएगा। ठीक है साथियों, एक प्रश्न ये आता पिटाई का, चलिए इसका एक उदाहरण भी ले लेते हैं। देखिए, क्या पिटाई से बच्चे एकदम सीख जाते हैं? अभी अभी एक न्याय पंचायत की मीटिंग में जाना हुआ साथियों, प्रतिभाग करने का मौका मिला मुझे भी, और वहाँ हम इस पर बात कर रहे थे कि कक्षा का सहज वातावरण जितना होगा उतना ही बच्चे बढ़िया सीख पाएंगे। तभी एक हमारे शिक्षक साथी महोदय हैं, उन्होंने कहा भाई विनय मैं एक एग्जाम्पल देना चाह रहा हूँ, ज़रा एक बात रखना चाह रहा हूँ। मैंने सर रखिए। तो उन्होंने बात रखी कि सर एक शिक्षक महोदय हैं, उन्होंने एक बच्चे को छः का पहाड़ा याद करने के लिए दिया और छः का पहाड़ा उनसे कहा, बेटा मैं अभी पंद्रह मिनट में आता हूँ, तुम एक काम करना, ये छः का पहाड़ा याद कर लो। ठीक, बड़े प्यार से उस बच्चों को समझाया। अब बीस मिनट के बाद गुरुजी आए, आने के बाद उस बच्चे से उसको पहाड़े को सुना, बच्चा नहीं सुना पाया, इटक गया। मैंने कहा भाई फिर क्या हुआ? बोले कुछ नहीं, इस बार गुरुजी ने उसके दो लगाए चाटे खींचकर, बोले देख दो मिनट दे रहा हूं, दो, इस पाड़े को छह के याद कर ले। अब गुरुजी दो मिनट बाद आए, बच्चे ने पाड़ा सुना दिया। तो सब हमारे शिक्षक साथी बहुत हंसे, बहुत खुश हुए। उन्होंने कहा कि देखिए गुरुजी, ये जो डर है ना, ये जो पिटाई है, इसके माध्यम से भी जो है बड़ी जल्दी बच्चे सीख जाते हैं। तो मैंने भी उनसे निवेदन किया, उन शिक्षक साथी से अपने, मैंने गुरुजी ठीक है, आप सही कहा आपने, उदाहरण मुझे ज़रूर अच्छा दिया है। मेरा निवेदन है कि आपका बच्चा जो कक्षा तीन में पढ़ता है कॉन्वेंट विद्यालय में, कल आप उसकी पेरेंट्स मीटिंग है, उसमें जाना और जा कर के जो क्लास टीचर है उनसे निवेदन करना कि मेरा बच्चा मैथमेटिक्स में मैडम बहुत कमज़ोर है और इसका एक ही तरीका है, क्या? पिटाई। मेरे बच्चे की धुलाई करो जी बढ़िया, मेरे बच्चे की जहां भी मेरा बच्चा कमज़ोर रह जाए पिटाई करो, और तब महसूस करना कि क्या स्थिति बनती है। साथियों, पिटाई समाधान नहीं है, ये आप भी जानते हैं, लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि पिटाई समाधान है तो एक बार अपने बच्चों के लिए भी आप निश्चित रूप से पेरेंट्स मीटिंग में जाइएगा, उनसे निवेदन करिएगा कि हमारे बच्चे इस इस विषय में कमज़ोर हैं मैडम, और इनका एक ही समाधान, आप हमारे बच्चों की लगातार पिटाई करिएगा, पिटाई से हो सकता है कि शायद हमारे बच्चे सीख जाएं। तो ऐसा साथियों नहीं है। मेरा निवेदन है उन शिक्षक साथियों से, हमें अपनी स्ट्रैटेजी में बदलाव करना होगा और बच्चे एक भयमुक्त वातावरण में निश्चित रूप से ज़्यादा सीखते हैं। इसी के साथ एक प्रश्न है साथियों यहाँ पर, इन प्रशिक्षण से कुछ नहीं होने वाला। एक सदन से यह भी प्रश्न आया था, हम बाहर खड़े हुए थे कि गुरुजी कुछ नहीं, इन प्रशिक्षण से कुछ नहीं होने वाला है, केवल जो है आप तो बस एक काम करो, हमें हमारे तरीके से पढ़ाने दो, और यदि हमें हमारे तरीके से पढ़ाने के लिए मिलेगा तो आप देखना एकदम से हम बच्चे को निपुण बना देंगे। ये जो नवाचारी तरीके हैं ना, इनोवेटिव तरीके, इनसे कुछ नहीं होने वाला है। और उनका कहना यहां तक भी हो जाता, क्या गुरुजी हमारे भाई, भाई विनय, क्या हमारे ज़माने में पढ़ाई नहीं होती थी? हमारे ज़माने में भी खूब पढ़ाई होती थी। तो मैं ऐसे सभी शिक्षक साथियों से निवेदन करूंगा, साथियों निश्चित रूप से आपके और हमारे ज़माने में भी पढ़ाई होती थी, लेकिन वो इनोवेटिव नहीं थी, क्रैमिंग सिस्टम था, और आप कहेंगे वही सही है। तो आपसे मेरा निवेदन है कि जब आप अपनी किसी अपनी बच्चे को आईआईटी की कोचिंग में भेजते हैं, या अभी आप अपने छोटे बच्चे हैं उनको आप प्ले में क्यों भेजते हैं? आप विद्यालय में देखते हैं फैंसी ड्रेस कंपटीशन वो होता है, आप मना नहीं करते, ठीक, उसका तो पढ़ाई से कुछ नहीं था। इसी तरह से विभिन्न प्रकार की प्ले वाले जो स्कूल हैं जिसमें हमारे बच्चे पढ़ते हैं, उसमें विभिन्न प्रकार की इनोवेटिव तरीके से पढ़ाई होती है, है? कविता के माध्यम से बच्चों को सिखाया जाता है, है? डांस के माध्यम से बच्चों को सिखाया जाता है, अभिनय के माध्यम माध्यम से हमारे बच्चों को सिखाया जा रहा है। वहाँ आप अपने बच्चों के लिए एक प्ले स्कूल ढूंढते हैं ऐसा जो जितना ज़्यादा इनोवेटिव हो, जिसमें टेक्नोलॉजी का बहुत बढ़िया इस्तेमाल हुआ हो, जिसमें स्मार्ट एलईडी हो, जिसमें प्रोजेक्टर हो, जिसमें बहुत सारे इनोवेटिव आइडियाज़ के द्वारा टीचर पढ़ा रहे हों, हैं, उसमें स्पीच कंपटीशन भी हो, उसमें मेहंदी प्रतियोगिता भी हो, उसमें कला की प्रतियोगिता भी हो, तो ऐसे ऐसे इनोवेटिव आइडियाज़ वहाँ पर हों जिसमें हमारा बच्चा जाए। तो मेरे साथियों, जब इसी तरह से आप देखते हैं, जब कोचिंग देखते हैं तो जितनी कोचिंग जो इनोवेटिव होगी, जिसमें बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी, बढ़िया स्मार्ट सा उसमें एलईडी लगा हुआ, प्रोजेक्टर लगा हुआ, डिजिटल बोर्ड है, एक ऐसी कक्षा में है जहाँ पर आपको सामग्री प्राप्त हो जाती ऑनलाइन भी, यूट्यूब के माध्यम से, ऐसे बच्चे को आप अपने बच्चों को ऐसी कोचिंग क्लासेस में एडमिशन दिलाने का प्रयास करते, न कि ऐसी क्लास में जहाँ की ट्रेडिशनल जैसा कि हमने सीखा है, ऐसी क्लास में नहीं। तो हम अपने बच्चों के लिए निश्चित रूप से बहुत ज़्यादा इनोवेटिव क्लासेज ढूंढने का प्रयास करते हैं, क्योंकि हमें पता है कि हमारे बच्चे इनोवेटिव तरीकों से सीख पाएंगे। तो साथियों वही चीज़ है, जब हम वहाँ सोचते हैं तो निश्चित रूप से हम अपने विद्यालय के लिए भी ये सोचेंगे कि वे बच्चे भी इनोवेटिव तरीकों से ही सीख पाएंगे, ज़्यादा सीख पाएंगे, इन नवाचारी तरीकों से ही सीख पाएंगे। तो साथियों निश्चित रूप से बदलाव है, बदलाव परिवर्तन प्रकृति का नियम है। निश्चित रूप से जब आप और हमने पढ़ाई की है उस समय ऐसा था, तो हमें ये ज़रूर समझना पड़ेगा कि आज बदलाव हुआ है, स्ट्रेटजी में बदलाव हुआ है, उन चीज़ों में बदलाव हुआ, हमें उसके अकॉर्डिंग उसको समझ करके, उसको अपना करके तब आगे बढ़ना। ठीक है साथियों, आगे चलते हम अंतिम की ओर हैं। एक प्रश्न ये बहुत आता कभी-कभी, नवाचारियों ने परेशान करके रखा है हमें भी दूसरों को भी। तो यहाँ तो इतना ही कहूँगा, ये दम की बात है, अपने दमखम की बात होती है। साथियों, नवाचार करना, इनोवेटिव करना और उस अपने इनोवेटिव आइडिया को दूसरों के सामने शेयर करना बहुत बड़ी बात होती, बहुत बड़ी प्रतिभा की बात होती, बहुत बड़ी क्षमता की बात होती, और ये दमखम कुछ ही साथियों में होता। और जो साथी इन मेरे इनोवेटिव साथियों को, इन नवाचारी साथियों को नवाचारी कह करके और इस तरह का कमेंट रखते हैं, निश्चित रूप से साथियों मान लेना, अपने अंदर झांक लेना, हमारे अपने अंदर कहीं ना कहीं ये क्षमता नहीं है, हम नहीं कर पा रहे हैं। अन्यथा साथियों इन इनोवेटिव आइडियाज़ को आप अगर शेयर करते हैं तो निश्चित रूप से उन इनोवेटिव आइडियाज़ को अन्य विद्यालयों के शिक्षक देखते हैं, देख करके अपनी शिक्षण विधा में उनका प्रयोग करते हैं। तो मेरा निवेदन है साथियों, उन साथियों से भी निवेदन है जो मेरे इनोवेटिव साथियों को इस तरह का कमेंट रखते हैं, कृपया उनके प्रति सादर भाव रखें और उन्हें प्रोत्साहन दें कि वे इतना अच्छा कार्य कर रहे हैं। उन्हें व्हाट्सएप पर अपने इनोवेटिव आइडिया शेयर करने के लिए प्रेरित करिएगा, ताकि उनके इन इनोवेटिव आइडियाज़ का प्रभाव, उनका प्रयोग उनके विद्यालय के साथ साथ उस विकास क्षेत्र के और भी अन्य बच्चों को मिल पाए। इसी के साथ एक प्रश्न है, गतिविधि क्या है? ये बहुत आता, देखिए गतिविधि क्या है, डांस करना, गाना गाना, मज़े से मारना एक तरह से। तो हमारे शिक्षक साथियों में कभी-कभी कन्फ्यूजन का विषय गतिविधि को लेकर के बना हुआ कि ट्रेनिंग में भी जब आते हैं तो क्या है कविता गाना और डांस करना, क्या अन्य चीज़ें, क्या सर यही गतिविधि है? अब भैया यही गतिविधि आधारित शिक्षण रह गया। तो मैं आपको बड़ा स्पष्ट बताऊं साथियों, ये कमी आपकी है, गतिविधि की नहीं है। आपको कॉन्सेप्ट का आता ही नहीं गतिविधि क्या है। बेकार में समाज में एक प्रचार प्रसार हम लोगों के माध्यम से ही हो गया है कि हाँ साहब गतिविधि है। अरे गतिविधि वो है जिसमें ई आर ए सी हो, जिसमें कॉन्सेप्ट में चिंतन ही नहीं है, ठीक, जिसमें बच्चा स्वयं करके नहीं सीख पा रहा है, जिसमें बच्चा स्वयं करने के बाद उसका निष्कर्ष नहीं निकाल पा रहा है, वो गतिविधि ही नहीं है। तो ऐसी स्थिति में सबसे पहले मेरा निवेदन है, गतिविधि को जानने का प्रयास करिए, गतिविधि होती क्या है। ठीक, गतिविधि वह है जिसमें ई आर ए सी हो। गतिविधि एक ऐसी चीज़ होगी उसमें डांस अन्य अन्य किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं भी पड़ेगी। ठीक है, आप बच्चे से केवल इतना कह दीजिएगा, बेटा आज हम आपको क्या सिखा रहे हैं, आप पहले एक काम करिएगा, अपनी जो यहाँ पर जितने भी पोस्टर लगे हुए हैं उनमें जाकर के क्या को ढूंढिएगा। वो क्या को ढूंढने के बाद उस पर सर्किल अगर लगा रहा तो ये भी एक गतिविधि है, ये भी एक एक्टिविटी है। अर्थात बच्चा अपने एक्सपीरियंस का प्रयोग कर पाए, ई का एक्सपीरियंस का प्रयोग कर पाए, उसके बाद बच्चा चिंतन विश्लेषण कर पाए, ठीक, रिफ्लेक्शन कर पाए, एप्लीकेशन कर पाए और उसके बाद वो कंसोलिडेट कर पाए, एक निष्कर्ष पर पहुंच पाए, तो वो गतिविधि है जिसमें ये चारों चीज़ समाहित हो। तो सबसे पहले हमारे शिक्षक साथियों को इस गतिविधि के चरणों को जानना पड़ेगा, गतिविधि को जानना पड़ेगा और तब आपको व्हाट्सएप पर प्रेषित करना होगा कि हाँ ये खाली डांस करना ये गतिविधि नहीं है। ठीक, वाकई हमें अपने विद्यालयों में गतिविधि आधारित शिक्षण करना है और गतिविधि क्या है, ई आर ए सी गतिविधि है, ठीक, जिसमें ये सभी कॉन्सेप्ट उसमें समाये हों। एक चीज़ रहती है साथियों, पढ़ाई में कमज़ोर और कम बोलने वाले बच्चों को पढ़ाने की शुरुआत कहाँ से करें। अब मेरे अपने विद्यालय में भी ये समस्या मेरे साथ आती है कि पढ़ाई में कमज़ोर बच्चे हैं और पीछे बैठ जाते हैं, बड़े सुस्त से होते हैं, चुपचाप कम बोलते हैं। ऐसे बच्चों की शुरुआत कहाँ से करें? तो साथियों मैंने उन बच्चों की पढ़ाई की जो शुरुआत की है वो करी है उनको मॉनिटर बना करके। मैंने उनको काम सौंपने शुरू कर दिया है, है ना। कुर्सी का काम है उनसे ही कराना, बोर्ड का सफाई का काम है उनसे करना। इसी तरह से उनको जो, उनको मैंने एक एज ए लीडर बनने के लिए, तो जब मैंने उनको काम देना शुरू करा तो उनके अंदर मैंने परिवर्तन देखा है, ठीक है। बच्चा अपने आप को उस दिन अलग सा, हाँ सर ने मुझे आज पूछा है, मुझे कुछ समझा है, तब जा कर के मुझे मॉनिटर बनाया। तो उसके बीच बीच में मॉनिटर बनाइएगा, उससे बीच बीच में काम के लिए कहिएगा अपने से संबंधित, तो निश्चित रूप से बच्चा धीरे धीरे बोलना प्रारंभ करेगा, वहीं से उसकी पढ़ाई की बाद में शुरुआत करेंगे, ठीक है साथियों। जिन बच्चों को किताब पढ़नी नहीं आती उन्हें पुस्तकालय की किताबें क्यों दें, पुस्तकालय के घंटे का उनके लिए क्या फ़ायदा। एक प्रश्न ये भी आया कि जब शिक्षक साथियों से बात हुई कि भाई पुस्तकालय का घंटा ज़रूर संचालित करें, तो उन्होंने कहा सर बताइए कक्षा एक है, कक्षा एक के बच्चे को तो कुछ कह खह गए अभी यही सिखा रहे हैं, उसको तो पुस्तक पढ़नी नहीं आती है, तो ऐसी स्थिति में पुस्तकालय के घंटे का क्या महत्व है उस एक कक्षा एक के बच्चे के लिए। तो निश्चित रूप से साथियों बच्चे को पढ़नी नहीं आती, लेकिन उसकी जो प्रारंभिक पठन है, आरंभिक पठन है, उसको आपने प्रशिक्षण में ज़रूर समझा होगा। और बच्चा कक्षा एक का बच्चे को जब आप किताब देंगे, वो किताब को अच्छे से खोलना, उल्टी खोलना, सीधी खोलना है, उनके चित्रों को देखना, चित्रों को देख करके समझना, चिंतन करना या कल्पना करना, उनसे चार प्रश्न पूछ लीजिएगा, यही पठन है प्रारंभिक, ठीक है साथियों। तो इन पर काम अगर हो रहा तो निश्चित रूप से देखेंगे आप कि बच्चा वो जल्दी ही पढ़ने की प्रक्रिया की ओर अग्रसर होता है। इसके बाद साथियों 22 सप्ताह, देखिएगा ये प्रश्न हमारा यूट्यूब पर भी आया था कि जो सप्ताह सात दिन का होता है उसमें छः दिन वर्किंग डे हमारे हैं, तो ऐसी स्थिति में जब भाषा का शाब्दिक आकलन हम कर रहे हैं तो भाषा के शाब्दिक आकलन में नवा और अट्ठारहवां सप्ताह दिया गया है, उस नब्बे और अट्ठारहवें सप्ताह में तेरह दिन का शाब्दिक आकलन दिया गया है। तो सर इसमें बताइए सप्ताह में छः वर्किंग डे हैं, यहाँ पर तेरह दिन दिए गए हैं। इसी प्रकार से गणित में जब शाब्दिक आकलन है तो वहां पर ग्यारहवें और बाईसवें सप्ताह में दस दिन का समय दिया गया है, जबकि दस दिन, अब ग्यारहवां सप्ताह दस दिन का कैसे हो सकता है, सप्ताह तो छः सात दिन का रहेगा और उसमें भी छः वर्किंग डे, तो सर ट्रैकर में भी दस दिन के स्थान दिया गया है। तो ऐसी स्थिति में हम क्या करें? तो मैं सम्मानित शिक्षक साथियों को अवगत कराना चाहूँगा। साथियों 22 सप्ताह की शिक्षण योजना जो ऊपर से प्रेषित है वो हम शिक्षक साथियों के सहयोग के लिए है, हमें उससे सहयोग लेना है और अपने विद्यालय की परिस्थितियों के अकॉर्डिंग, अपनी कक्षा के अकॉर्डिंग उसमें अपने विवेक को एडिट करना है, अपने विवेक को एडिट कर देना है, ठीक है। कैसे देखिए, जैसे कि तो ये ऐसा नहीं कि लकीर है, बिल्कुल ऐसे ही इतने दिनों में काम होगा, जैसे कि तेरह दिन दिए गए हैं। तो आपको अगर लगता है ऐसा कि आपके पास विद्यालय में बच्चों की संख्या अधिक है, तो जब भाषा का आप नवे सप्ताह में आकलन करेंगे, शाब्दिक आकलन तेरह दिन में, पहले और दूसरे दिन दो दिन आपको शाब्दिक आकलन करने हैं, दो दिन आकलन करना है, तीसरे दिन आपको कार्य योजना का निर्माण करना है और चौथे से लेकर के तेरह दिन तक आपको रेमेडियल और पुनरावृत्ति पर काम करना है। तो ऐसी स्थिति में साथियों इसको फिक्स मत मानिएगा, कि तेरह दिन में ही करना साहब, पूरे पूरे तेरह दिन। अरे अपनी विद्यालय की परिस्थितियों को देखिएगा, मान लिया आपके विद्यालय में बच्चे पाँच हैं उस कक्षा में, तो आप क्या करेंगे? और उस पाँच के पाँच बच्चे हमारे बड़े होशियार हैं, तो आपने तो पहले दिन दो दिन में आकलन की जरूरत कहाँ है? फिर तो आपने उन तेरह दिन में से दो दिन में आकलन करना था, लेकिन आपने ए, पहले दिन में ही आकलन कर देंगे, सभी बच्चे आ गए तो पहले दिन में ही आकलन का काम खत्म, नेक्स्ट डे फिर ये ठीक। अब पाँच बच्चे हैं, सभी होशियार हैं, तो योजना निर्माण की आवश्यकता ही खत्म होगी। आपने आगे की जो भी पुनरावृत्ति अभ्यास अन्य अन्य कार्य थे उसको आपको तेरह दिन तक की आवश्यकता नहीं है, बच्चे होशियार हैं, आपने तीन दिन में समाप्त कर दिया, तो समझिएगा विद इन वन वीक में आपका काम पूरा हो गया। अगले आप उससे आगे का सप्ताह आप कंटिन्यू कर सकते हैं। मान लिया नवा सप्ताह का कार्य आपका ये पूर्ण हो गया सावधिक आकलन, अगर तेरह दिन के स्थान पर आपने देखा पाँच दिन में छः दिन में ऐसे पूरा हो जाता, चार दिन में, तो आप उसके बाद कंटिन्यू आगे का सप्ताह एक दो दिन के गैप के बाद प्रारंभ कर लीजिएगा। ठीक है साथियों, जरूरी नहीं कि तेरह दिन। वहीं आपने देखा आपके विद्यालय में बच्चों की संख्या अधिक है, पहले दिन जब सावधिक आकलन किया तो उस दिन क्या हुआ, बच्चे कुछ ही आ पाए, फिर दूसरे दिन किया उसी आ पाए, अब दो दिन सावधिक आकलन के थे तो तीसरे दिन नहीं करेंगे क्या? अरे तीसरे दिन जो बच्चे रह गए थे वे आए हैं तो उनका भी सावधिक आकलन करिए। और उसके बाद आपको लगता है चौथे दिन बच्चे आए, वो बच्चा नानी के गया तो, तो ऐसी स्थिति में उसका चौथे दिन भी कर लीजिएगा। ठीक, अब आकलन करने के पश्चात आप देखिएगा कि बच्चों की स्थिति क्या है। अब आपको ऐसा लगा पिछले जो अभी आप नब्बे सप्ताह में सावधिक आकलन कर रहे हैं, आपको ऐसा लगा पिछले आठ सप्ताह की दक्षताएँ बच्चों को नहीं आई, तेरह दिन तक आपने आगे काम करते रहे नहीं आई, तो क्या चौदहवां दिन नहीं देंगे? चौदहवां दिन भी देना है, पंद्रहवां दिन भी देना है, इसको आगे बढ़ा लीजिएगा। आपको जब तक आपको ऐसा नहीं लगता कि आपकी कक्षा के उन बच्चों को पिछले आठ सप्ताह की या पिछले सभी सप्ताहों की दक्षताएँ नहीं आ गई हैं, तब तक आप आगे का सप्ताह कंटिन्यू मत करिएगा, कोई फायदा नहीं है। ठीक है सर, तो इस तेरह दिन को आप एक तरह से लकीर मत लीजिएगा, ये विद्यालय की परिस्थितियों के अकॉर्डिंग है, आपकी कक्षाओं के अनुसार है। और इसी प्रकार से साथियों गणित में, गणित में भी यही बात है कि ये सप्ताह दस दिन का है, तो आप इसे अपने हिसाब से आप यूज करिएगा। इसमें एक चीज़ जरूर कहूँगा कि सावधिक आकलन ट्रैकर गणित में देखिएगा वहां पर दस दिन के स्थान पर दस सप्ताह हैं, प्रथम सप्ताह, द्वितीय सप्ताह, तृतीय सप्ताह। तो वहां पर मैं एक बात कहूंगा, देखिए जब गणित में सावधिक आकलन आपने किया है तो ग्यारहवें सप्ताह में किया है, इससे पहले कितने सप्ताह बीत गए हैं? इससे पहले दस सप्ताह बीत चुके हैं। तो क्या करना हमें, एक सप्ताह का एक आकलन प्रपत्र बना है, मैंने सीख लिया, ठीक, आप उस एक सप्ताह का एक आकलन प्रपत्र है। इसी प्रकार से गणित में दस सप्ताह के दस आकलन प्रपत्र दिए गए हैं। जब ट्रैकर में भरेंगे तो पहला सप्ताह के नीचे, जब पहला दिन है आज, पहले दिन उस बच्चे का आकलन किया, फिर उस पर कार्य किया, तो ट्रैकर में भरेंगे पहले सप्ताह के नीचे पहला दिन, यानी कि वो उस पर आप अंक बच्चों के ग्रेड वहां पर अंकित करेंगे। ठीक है साथियों, तो कुल मिलाकर के यहाँ तक हमारे प्रश्न होते हैं। इसके पश्चात एक आध प्रश्न है, उस पर भी बात कर लेते हैं। एक है, हमें कौन से निपुण लक्ष्यों पर काम करना। तो देखिए साथियों, दो प्रकार के निपुण लक्ष्य हमारे आए हैं। एक भारत सरकार द्वारा जो है प्रेषित पूरे भारतवर्ष में निपुण लक्ष्य है 2026-27 तक, जिनको हमें पूर्ण करना है। और दूसरे हमारे उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा प्रेषित हैं, जो एक साल पहले जो है हमें पूर्ण करना है उनका लक्ष्य। तो दोनों में हमें किन पर काम करना है? तो देखिए, जो बाद में आए थे, जो हमारे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रेषित हैं, मैंने इस संबंध में एक वीडियो पूरी बना रखी है। आप प्लेलिस्ट में जाकर के वहाँ से आप ट्रेनिंग की जितनी भी वीडियो हैं उसमें आपको मिल जाएगी कि कौन से निपुण लक्ष्यों पर हमें काम करना, जो मापन योग्य लक्ष्य है उन पर हमें काम करना है। मापन योग्य लक्ष्य जो भारत सरकार द्वारा प्रेषित निपुण लक्ष्य थे बाल वाटिका से कक्षा तीन तक, उन लक्ष्य को हमारे विभाग द्वारा, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा मापन योग्य बना दिया गया है ताकि उन्हें निपुण लक्ष्य ऐप पर माप लिया जाए। तो जो मापन योग्य लक्ष्य बने हैं, मैंने इस संबंध में एक वीडियो बनाई है, कृपया आप उसे देख लें। इसके पश्चात क्या चार दिवसीय निपुण प्रशिक्षण लेने के आरंभ में प्रत्येक प्रतिभागी को प्री टेस्ट लिंक भरना अनिवार्य अथवा नहीं? तो देखिए, ये भी चीज़ आई थी हमारे सदन में। हमारे कुछ ऐसे साथी थे, दो तीन साथी ऐसे रहे जिनके पास जो है उस समय एंड्रॉयड मोबाइल नहीं था। उन्होंने कहा सर हमारे पास एंड्रॉयड मोबाइल नहीं है, अब ऐसी स्थिति में हम प्री टेस्ट लिंक कैसे भरें? तो देखिए, आपका विवेक है, ठीक, जो भी हमारे ऐसे शिक्षक साथी हैं उनसे बता दीजिएगा, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जब हमारे पास संसाधन ही नहीं है तो ऐसी स्थिति में हम ना भरें, कोई समस्या नहीं है, ठीक। संसाधन जितने हमारे पास हैं उनमें हम अपना अधिक से अधिक करने का प्रयास कर रहे हैं और निश्चित रूप से करेंगे, ठीक है साथियों। तो मैं यही कहूँगा साथियों अंत में कि विभाग द्वारा दी गई जो वार्षिक शिक्षण योजना है वो आपकी सहायता के लिए है। विभाग की जो आपके विद्यालय की परिस्थितियाँ हैं, विद्यालय में शिक्षकों की संख्या, बच्चों की संख्या आदि बहुत सारी ऐसी परिस्थितियाँ हैं, आप इसमें अपने विवेक अपने विवेक को एडिट कर दीजिएगा, अपने विवेक को इसमें जरूर जोड़ दीजिएगा और तब अपने विद्यालय में इन गतिविधियों को आप संचालित करिएगा। देखिए, मेन इसका उद्देश्य क्या है, जो इसका मूल उद्देश्य यह है कि आप एक योजनाबद्ध तरीके से, ये हमें शिक्षण योजना 22 सप्ताह की इसलिए मिली है, अभी पीडीएफ फॉर्म में मिली और उसके बाद इसकी पुस्तकें हमें मिलने वाली हैं जल्दी अक्टूबर में। तो इसका मूल उद्देश्य यह है कि हम एक योजनाबद्ध तरीके से विद्यालय में जाएँ और अपने बच्चों पर एक योजनाबद्ध तरीके से काम कर पाएँ। साथ ही इसमें दी गई शिक्षण योजनाओं से संबंधित गतिविधियों को आप अपने बच्चों के साथ करा पाएँ। बच्चों को पढ़ाना किस तरह से है ये हमें पता चल जाए, बच्चों के साथ कौन-कौन सी एक्टिविटी करानी है, डिकोडिंग कराने की कौन-कौन सी नई-नई टेक्निक हैं, कौन सी नई-नई एक्टिविटी हैं, मौखिक भाषा विकास कैसे किया जाए, कविता पर काम कैसे हो, चित्र चार्ट पर काम कैसे हो, अनुभव पर बच्चों के कैसे बात हम करें, पठन का कार्य बच्चों के साथ कैसे किया जाए, ये सभी प्रकार के तरीके, ये सभी प्रकार की स्ट्रेटजी हमें इस 22 सप्ताह की शिक्षण योजना में विभाग द्वारा प्रेषित की गई है। विभाग के ऐसे प्रयास को मैं नमन करता हूँ कि उन्होंने हमारे सहयोग के लिए, हमारे शिक्षक साथियों के सहयोग के लिए एक पूरी ऐसी विस्तृत 22 सप्ताह की शिक्षण योजना बना करके दी। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको ऐसा लगा है कि मेरा यह प्रयास सार्थक रहा है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि उत्साहवर्धन हो पाए। और यदि आपको कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिएगा, मैं निश्चित रूप से प्रयास करूंगा स्वयं उसका उत्तर देने का। लेकिन कोई भी साथियों व्यक्ति परिपूर्ण नहीं होता, अगर मैं उसका उत्तर खुद देने में असमर्थ रहा तो मैं निश्चित रूप से अपने अन्य साथियों से उसका उत्तर ढूंढ करके आपको देने का प्रयास करूंगा। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।